गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड्स आज लेंगे हम sum based on trade discount, cash discount. ठीक है, महेंद्र संघवी का सम है, तो जुलाई मंथ के ट्रांजैक्शन हमें प्रोवाइडेड है। First, goods of rupees ten thousand purchase at ten percent trade discount. Friend ध्यान से सुनिएगा, ट्रेड डिस्काउंट डिडक्ट होता है, रिकॉर्ड नहीं होता है। I am talking about trade discount, I am repeating my dear friend, trade discount deduct होता है, रिकॉर्ड नहीं होता है। तो फ्रेंड टेन थाउजेंड का गुड्स है, टेन परसेंट यानी ten thousand minus ten percent one thousand deduct हो जाएगा। तो यानी वन थाउजेंड डिडक्ट करोगे तो गुड्स वैल्यू कितनी आएगी, नाइन थाउजेंड। तो ये नाइन थाउजेंड ही रिकॉर्ड होंगे। तो परचेस किया, purchase account debit to credit the giver यानी Taruna trader. Date five, goods of rupees seven thousand sold to Gandhi brothers at five at five percent, five percent trade discount. अब देख लो फ्रेंड, सेवन थाउजेंड का गुड्स है, फाइव परसेंट यानी सेवन थाउजेंड कैलकुलेटर से आप कर सकते हो, five percent T D, T D यानी ट्रेड डिस्काउंट। अब डिडक्ट होगा, रिकॉर्ड नहीं होगा TD. I am repeating my dear friend, TD deduct होता है, रिकॉर्ड नहीं होता है। सेवन थाउजेंड का फाइव परसेंट यानी थ्री फिफ्टी लेस हो जाएगा, तो यानी सिक्स सिक्स फाइव जीरो। ठीक है, अब सीधी बात है, यहाँ पे आपने कैश से सोल्ड किया हुआ है, कैश पे है तो कैश पे है तो कैश आ रही है, सीधी बात, cash to sale six six five zero, cash to sales six six five zero, eight number का। Goods of rupee twelve thousand purchase from Mangaldas ten ten percent trade discount and five percent cash discount, दोनों है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे तो टीडी माइनस होगा, रिकॉर्ड नहीं होगा, सीडी माइनस भी होगा और रिकॉर्ड भी होगा। What is the difference between TD and CD? TD deduct होता है, रिकॉर्ड नहीं होता है। सीडी डिडक्ट होता है और रिकॉर्ड भी होता है फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा। तो यहाँ पे है ट्वेल्व थाउजेंड का गुड्स है, सबसे पहले टीडी माइनस करेंगे। टीडी कितना है, टेन परसेंट यानी ट्वेल्व हंड्रेड यानी टेन थाउजेंड एट हंड्रेड, और सीडी कितना है फाइव परसेंट यानी टेन थाउजेंड एट हंड्रेड का हमें फाइव परसेंट लेना है, फाइव फोर्टी।
तो डिडक्ट करोगे तो माइनस करके कितनी वैल्यू आई जाएगी? Ten thousand two hundred and sixty. Ten thousand two hundred and sixty. Journal क्या होगी? परचेज किया हुआ है तो purchase account debit, TD minus करने के बाद जो वैल्यू आती है वही जर्नल में जाती है, ten thousand eight hundred to cash account, ten thousand two sixty और फाइव फोर्टी आएगा सीडी। ये रिकॉर्ड होगा फाइव फोर्टी, सीडी रिकॉर्ड होता है, ये ट्वेल्व हंड्रेड रिकॉर्ड नहीं होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलो नेक्स्ट, ये हमारा टेन नंबर यानी ten date, goods of rupees eleven thousand sold to Viral at trade ten percent trade discount and five percent cash discount. Eleven thousand का है गुड्स, यानी टेन परसेंट माइनस करो, ठीक है, फिर फाइव परसेंट माइनस करो, पेमेंट रिसीव्ड इन कैश, तो cash account discount account to sales account. पहले इलेवन थाउजेंड में से टेन परसेंट माइनस करो, यानी इलेवन हंड्रेड माइनस होंगे, ठीक है, टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड आएगा, फिर है फाइव परसेंट माइनस करना पड़ेगा, ठीक है, उसी हिसाब से आपको करते जाने के with the help of calculator. तो फ्रेंड्स यही ट्रांजेक्शन होते हैं। Twelve, goods of rupees eight thousand purchase from Bihari brothers at ten percent trade discount and ten percent cash discount, यानी दोनों साइड पे ten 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 percent, half paid half the amount immediately by के, यानी पूरा नहीं पेमेंट हुआ है, हाफ ही हुआ है, ये रहा, यानी सीडी हाफ पे ही कैलकुलेटर करना पड़ेगा ट्वेल्व डेट का। तो परचेज अकाउंट डेबिट माइनस करके लिखो, यानी एट परसेंट में से टेन परसेंट, यानी एट एट थाउजेंड में से टेन परसेंट माइनस करो, यानी एट हंड्रेड माइनस हो जाएंगे, यानी seven two double zero, seven two double zero purchase account में जाएंगे। टू फ्रेंड ध्यान से सुनना, हाफ हाफ कर लो दोनों, यानी thirty six hundred, thirty six hundred. अब कितना कैलकुलेट करना है, टेन परसेंट सीडी है, जितना पेमेंट कर रहे हो, यानी यहाँ टेन परसेंट थ्री सिक्सटी आ जाएगा, यानी कैश में जाएगा थ्री सिक्सटी माइनस करने के बाद थर्टी सिक्स हंड्रेड में से, यानी थ्री टू फोर जीरो जाएगा, यानी कैश में थ्री टू फोर जीरो चला जाएगा, डिस्काउंट में सीधी बात है थ्री सिक्सटी जाएगा, और credit the giver Bihari, Bihari brothers में चला जाएगा थ्री सिक्स डबल जीरो। ठीक है फ्रेंड्स, इसी हिसाब से हमें करना, प्रैक्टिस करना इसकी। सबसे पहले टीडी माइनस करो। नेक्स्ट फिफ्टीन को डेट, फिफ्टीन थाउजेंड का गुड्स परचेस किया, टेन परसेंट टी डी है, और सीडी कब देना है, पेमेंट मिल जाए हमें ट्वेंटी जुलाई से पहले, तभी कैश, तो अभी तो नहीं देना है, देखते हैं पेमेंट ट्वेंटी से पहले मिलता है कि नहीं मिलता है। तो पहले फिफ्टीन थाउजेंड का टेन परसेंट यानी फिफ्टीन हंड्रेड लेस हो जाएगा, फिफ्टीन थाउजेंड का टेन परसेंट टी डी यानी फिफ्टीन हंड्रेड लेस हो जाएगा, यानी थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। परचेज है तो परचेज अकाउंट डेबिट, सीधी बात है ना, परचेज है या सेल है? सेल है, ठीक है ठीक है। तो फ्रेंड सेल्स है, परचेज होता तो परचेज अकाउंट डेबिट होगा, यहाँ पे सेल्स है तो सेल्स अकाउंट क्रेडिट होगा। तो लेने वाली पार्टी कौन है? बीमल, तो Bimal to sales thirteen thousand five hundred, Bimal to sales thirteen thousand five hundred, ठीक है। अभी हमने सीढ़ी माइनस नहीं किया हुआ है, रीज़न क्या है देख लो, पेमेंट ट्वेंटी से पहले मिल रहा है कि नहीं। एटीन को for sale of fifteen July Bimal has issued a cheque for an half amount. देख लीजिए फ्रेंड्स, आधी अमाउंट का ही चेक मिला, तो थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का चेक नहीं मिला है, हाफ का ही मिला है, यानी सिक्स सेवन फाइव जीरो का ही मिला है। तो सीडी उसका ही देंगे ना, तो उसका टेन परसेंट यानी सिक्स सेवन फाइव। पूरी अमाउंट का चेक नहीं मिला हुआ है बीमल से हमें, आधी अमाउंट का ही मिला, तो आधी अमाउंट का ही हम डिस्काउंट यानी सीडी काउंट करेंगे, क्योंकि ट्वेंटी से पहले मिल तो गया पर पूरा नहीं मिला है, हाफ मिला है, तो हाफ का ही काउंट किया मैंने। ठीक है फ्रेंड्स, पैसे आ रहे हैं, बैंक अकाउंट डेबिट, तो यहाँ पे सिक्स सेवन फाइव जीरो में से सिक्स सेवेंटी फाइव माइनस कर देंगे तो six zero seven five, bank account debit, पैसे आ रहे हैं, discount account debit to credit the giver Bimal six seven five zero six, क्योंकि आधे पैसे ही आए हैं, पूरे नहीं आए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट फिर है ट्वेंटी टू, बाकी की अमाउंट हमें कैश में मिल गई, तो बाकी की अमाउंट कैश में मिल गई बीमल से हमें, तो कितने लेने बाकी है? सिक्स सेवन फाइव जीरो, क्योंकि आधे तो चेक से आ गए, आधे बाकी है, तो cash to Bimal six seven five zero twenty two को। Twenty five, one zero two zero was due from Sunita, she paid one thousand as a final, यानी हमें लेने थे वन जीरो टू जीरो, मिले कितने हमें थाउजेंड, तो पैसे आ रहे हैं, तो कैश अकाउंट डेबिट थाउजेंड, twenty discount में डाल दो, क्योंकि कैश डेबिट होगा तो डिस्काउंट डेबिट ही होगा। To credit the giver Sunita one zero two zero, पैसे आ रहे हैं। ठीक है, लास्ट ट्रांजेक्शन थर्टी फर्स्ट का, a cheque of rupees eight hundred was issued to Vaishali as a final settlement of eight one zero. हमें पैसे वैशाली को देने थे एट वन जीरो, हमने दिए कितने एट हंड्रेड, यानी टेन रुपीज डिस्काउंट हो गया। तो सीधी बात है, डेबिट द रिसीवर, पैसे लेने वाली पार्टी वैशाली, तो Vaishali account debit eight one zero to bank account, क्योंकि चेक है तो बैंक ही आएगा, eight hundred to discount ten rupees डाल सकते हो आप उसमें। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गया हमारा टीडी और सीडी वाला सम। फ्रेंड ध्यान से सुनिएगा, ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट, ठीक है। ट्रेड डिस्काउंट डिडक्ट होता है, रिकॉर्ड नहीं होता है। कैश डिस्काउंट डिडक्ट भी होता है, रिकॉर्ड भी होता है। और कैश, कैश डिस्काउंट कैसे रिकॉर्ड होगा? कैश और बैंक डेबिट हो गए तो डिस्काउंट भी डेबिट ही होगा, कैश और बैंक क्रेडिट होंगे तो डिस्काउंट भी क्रेडिट ही होगा फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था हमारा सम नंबर एट हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। और फ्रेंड्स ये सम्स के बहुत ही अच्छे अच्छे सम्स हमें मिल जाएँगे। ये अब ले लेते हैं ये वाला कॉम्प्रिहेंसिव इलस्ट्रेशन, ये मोस्ट टाइम पे ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स। ये वाला सम ओमकार ट्रेडर्स, ठीक है। अब यहाँ पे सब, सब ट्रांजेक्शन आपको मिल जाएँगे। ये business is commence with the introduction of cash four forty thousand, cash लेके आए बिजनेस में, बिजनेस स्टार्ट किया, फर्नीचर लेके आए टेन थाउजेंड, स्टॉक लेके आए और लोन लेके आए। तो सीधी बात है ये सब की सब एसेट्स है, ये ये लायबिलिटी है तो ये क्रेडिट हो जाएगी, बाकी की सब एसेट्स है तो डेबिट हो जाएगी और डिफरेंस अमाउंट चला जाएगा कैपिटल में। यानी जनरल क्या होगी, cash debit, furniture debit, stock debit, loan credit, difference amount यानी fifty eight thousand difference amount में आ जाएँगे, ठीक है। तो अब कैश में कितना लिखना है ध्यान से सुनिएगा, फोर्टी थाउजेंड और लोन ट्वेंटी, यानी कैश में आएँगे सिक्सटी, क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड लोन लेके आए, लोन, लोन तो वैसे ही कैश ही हुई ना, किसी से हम लोन रहे यानी हम बैंक से लोन रहे, इसका मीनिंग क्या हुआ, हम क्या ले रहे हैं, सीधी बात है कैश ही ले रहे हैं ना। ये रही कैश सिक्सटी थाउजेंड कैसे हुए, तो फोर्टी प्लस ट्वेंटी, ये इसी हिसाब से ये रही हमारी लोन, ये लोन ही कैश में ऐड हो गई है, ठीक है। डिफरेंस अमाउंट फिफ्टी एट थाउजेंड चला जाएगा कैपिटल में, डन। चलो next, at the time of inaugural of shop, shop start की तो आइसक्रीम सबको खिलाया है थ्री फाइव डबल जीरो का, सीधी भाई मिसलेनियस एक्सपेंसेस हो गया हमारा ये, सेंट्री एक्सपेंसेस या miscellaneous expenses to cash account, सीधी बात है debit the expenses and losses. चलो ठीक है, next, open a bank account with the Bank of Baroda by depositing twenty five thousand, bank में डिपॉजिट कर, debit the receiver, bank to cash, cash जा रही है तो क्रेडिट होगा। इलेक्ट्रॉनिक वेट मशीन परचेज किया है फोर थाउजेंड का, तो सीधी बात है डेट स्टॉक टू कैश, ये तो रिपीट है हमारा, आगे ये ट्रांजेक्शन आ गया है, यानी इलेक्ट्रॉनिक वेट मशीन कहाँ लिखेंगे उसको, डेड स्टॉक में, ठीक है। Number five, machine of rupees five thousand purchase from Nauka traders and paid machine installation charges five hundred, add कर लो आप, ऐड कर लो मशीन में, इंस्टॉलेशन एक्सपेंसेस मशीन में ही ऐड हो जाएँगे।
तो मशीन आ रहा है, रियल का rule, debit what comes in, machine account debit five five double zero to Navkar traders to cash, cash में फाइव हंड्रेड, नवकार ट्रेडर्स में five thousand. Goods of rupees ten thousand are purchase from, क्योंकि नवकार ट्रेडर्स क्यों क्रेडिट हो, credit the giver, credit the giver. Goods of rupees ten thousand are purchase from Shivam traders at ten percent trade discount, fifty paid as a carriage. Goods कितने रुपीज़ का है फ्रेंड्स? टेन थाउजेंड। टेन थाउजेंड का टेन परसेंट यानी वन थाउजेंड डिडक्ट हो जाएगा। टेन थाउजेंड का टेन परसेंट टी डी माइनस करेंगे, टी डी टेन परसेंट है यानी वन थाउजेंड माइनस हो जाएगा यानी नाइन थाउजेंड, यानी परचेज अकाउंट डेबिट कितना होगा? Nine thousand. Purchase account debit nine thousand. फिर है कैरेज अकाउंट डेबिट फिफ्टी, कैरेज का fifty to credit the giver. Goods देने वाली पार्टी कौन है? Shivam traders, nine thousand to cash account fifty rupees. ठीक है, ten date. House rent paid seven thousand and life insurance twelve hundred paid by cheque. तो सीधी बात है, ड्राइंग्स हो गया, तो ड्राइंग्स अकाउंट दोनों का टोटल कर लो, दोनों के दोनों पर्सनल एक्सपेंसेस है ये दोनों के दोनों, यानी seven thousand plus twelve hundred यानी total eight two double zero drawings में चले जाएंगे, दोनों के दोनों पर्सनल एक्सपेंसेस है। Drawings account debit eight two double zero to cash, cash में कितना लिखेंगे? कैश में जाएगा सेवन थाउजेंड और चेक में यानी बैंक में जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड, चेक से होगा वो बैंक में चला जाएगा। Twelve goods of rupees five thousand sold to Akash trader at ten percent trade discount, ten percent cash discount will be allowed if due, यानी विद इन टेन डेज में पेमेंट मिले तभी सीडी देना है, तब तक तो सिर्फ टीडी ही देना है। तो फाइव थाउजेंड का टेन परसेंट माइनस कर लो, यानी five thousand minus ten percent T D यानी फाइव हंड्रेड, यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड होगा। ठीक है, किसको बेचा? आकाश ट्रेडर्स को। तो Akash traders account debit to to sales account, क्योंकि गुड्स बेचा हुआ है फिफ्टीन डेट को। पैसे कितने आ रहे हैं? हाफ, पैसे आधे ही आ रहे हैं, आधे यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड का आधा यानी टू टू फाइव जीरो, उसमें ही देना पड़ेगा ना अब तो टेन परसेंट सी डी, तो उसका टू टू फाइव होगा। टू टू फाइव जीरो का ten percent two two five, आधा पेमेंट ही आ रहा है फ्रेंड्स, पूरा नहीं आ रहा है, तो पैसा आ रहा है। फिर से हमें सोल्ड किया हुआ है गुड्स, हमने सोल्ड किया हुआ है गुड्स आकाश ट्रेडर्स को फोर्टी फाइव हंड्रेड का, After deducting TD. Payment आ तो रहा है पर आधा आ रहा है, तो आधे आधे पे ही डिस्काउंट देंगे ना सीडी, तो आधा यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड का आधा यानी फिफ्टी परसेंट यानी two two five zero, two two five zero का ten percent CD, two two five. पैसे आ रहे हैं, चेक से आ रहा है तो bank account two zero two five, two zero two five कैसे आया, तो टू टू फाइव जीरो में से टू टू फाइव माइनस करेंगे तो टू जीरो टू फाइव, ये सी डी माइनस हो गया आधे अमाउंट में से, ये सी डी माइनस करना पड़ा, जितना पैसा आ रहा है उस पर ही सी डी देना है। तो bank account debit two zero two five, discount account debit two two five, to credit the giver, पैसे देने वाली party Akash traders two two five zero, यानी आधा पैसा मिला हमें। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट फिफ्टीन कंप्लीट हो गया। Akash traders has return back goods of rupees seven hundred, यानी सेल्स रिटर्न, तो sales return account debit to Akash traders account, आधा माल वापस आ गया फ्रेंड्स। ठीक है, next twenty, two thousand withdrawn from bank for shop expenses, तो cash account debit to bank account. अभी तो हमने एक्सपेंसेस के लिए विड्रॉ किया हुआ है, एक्सपेंसेस पेड कहाँ किया हुआ है, यानी तो एक्सपेंसेस तो आएंगे ही नहीं, यानी कैश टू बैंक, कैश आ रही है यानी डेबिट, और क्रेडिट the giver, पैसे देने वाला कौन है, बैंक से विड्रॉल किया तो बैंक ही होगी ना, बैंक से ही विड्रॉल किया, हमारे पैसे हमने बैंक से विड्रॉल किए हुए, ठीक है। Next twenty one, goods of goods of rupees six thousand purchase from Amar Traders at ten percent trade discount and five percent cash discount, half amount paid in cash. Six thousand का गुड्स है तो पहले टी डी माइनस करते हैं, यानी six hundred T D ten percent, five four double zero, यानी तो यही ड्रॉ परचेज में जाएंगे, बराबर, यही अमाउंट परचेस में चली जाएगी, तो purchase account debit five four double zero. अब फाइव फोर डबल जीरो का डब हाफ हाफ यानी two seven double zero, two seven double zero. अब हमने फाइव परसेंट कैश डिस्काउंट है, यानी टू सेवन डबल जीरो का फाइव परसेंट यानी वन थ्री फाइव, ये हो गया हमारा C D five percent. Calculator से आप कर सकते हो टू सेवन फाइव जीरो का, टू सेवन डबल जीरो का फाइव परसेंट वन थ्री फाइव। फिर से two seven after deducting T D five four double zero, half half आधा आधा, तो two seven double zero, two seven double zero, five percent C D count करेंगे वन थर्टी फाइव। ठीक है, तो सी डी माइनस करने के बाद two five six five, yes two five six five. Purchase five four double zero, cash two five six five, discount one thirty five and Amar Traders credit the giver two seven double zero, सबके सब यानी परचेस डेबिट होगा, बाकी के तीनों के तीनों अकाउंट क्रेडिट होंगे। डन। चलो नेक्स्ट ये ट्रांजैक्शन हमारा कंप्लीट हो गया। ट्वेंटी फोर डोनेशन दिया हुआ है महिला विकास गृह में, ठीक है, डोनेशन टू कैश, पर यहाँ पे कैश नहीं दिया हुआ है, गुड्स दिया हुआ है, ओके, तो परचेस आ जाएगा। तो डोनेशन अकाउंट कैश दिया होता तो कैश अकाउंट क्रेडिट होता, यहाँ पे गुड्स दिया हुआ है, कैश दिया, दिया होता तो कैश अकाउंट क्रेडिट होगा, यहाँ पे गुड्स दिया हुआ है तो परचेज अकाउंट क्रेडिट होगा, ठीक है। Next done. Twenty five, goods of rupees one fifty distributed as a free sample, advertisement, advertisement to purchase, तो रिपीट है, जब भी आप गुड एडवर्टाइजमेंट दे तो advertisement to purchase. Next twenty six, an order is issued, ये ऑर्डर यानी ये तो नॉन इकोनॉमिकल ट्रांजेक्शन हो गई, उसकी जर्नल होने वाली नहीं है। Twenty eight, next the business owner यानी मालिक हो गया, withdrawn goods of rupees two thousand and paid tuition fee of son eight hundred from business, यानी यहाँ पे तो ये गुड्स लिया हुआ है तो क्रेडिट पहले तो ड्राइंग अकाउंट डेबिट होगा दोनों का टोटल, यानी twenty eight hundred, drawing account debit होगा ट्वेंटी एट हंड्रेड। अब क्रेडिट कौन कौन से होंगे, गुड्स है तो परचेस अकाउंट क्रेडिट होगा, और या ट्यूशन फी तो कैश में ही पे करनी पड़ेगी तो कैश अकाउंट एट हंड्रेड क्रेडिट होगा, ठीक है friend. Next, interest of three month paid on eight percent loan of Pragya, यानी प्रज्ञा से हमने जो लोन ली थी उसका इंटरेस्ट थ्री मंथ का पे किया, ओके चलो कैलकुलेट कर लेते हैं। प्रज्ञा की लोन कितने रुपीज़ की है, ट्वेंटी थाउजेंड की, कितने परसेंट की है, एट परसेंट की, यानी एट डिवाइडेड बाय हंड्रेड, कितने मंथ का पेड किया तो थ्री मंथ का, थ्री डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, ठीक है, तो कितना इंटरेस्ट आएगा, फोर हंड्रेड रुपीज़, आप कैलकुलेटर से कर सकते हो, ठीक है, दो जीरो यहाँ पे निकल गए, उसी हिसाब से आप कर सकते हो, ठीक है, डन। जर्नल क्या होगी, कैश में पे किया इंटरेस्ट तो सीधी बात है कि interest on loan account debit, interest on loan account debit to cash account, ये रहा, डन। तो फ्रेंड ये भी सम बहुत ही अच्छा था, आप प्रैक्टिस अच्छी तरह से इसकी भी करिएगा, बहुत ही अच्छा था। अब तो एक, एक सब ट्रांजेक्शन एक बार तो आ ही गए हैं, अब एक सम ऐसा बड़ा ले लेंगे कि जिसमें सबके सब आ जाए। ये सम नंबर जो ट्वेल्व है ना उसको ले लेंगे, तो यानी आपके सबके सब, सब ट्रांजेक्शन आपके कंप्लीट हो जाएंगे ये वाले में। तो नेक्स्ट सेशन में इसको ही ले लेंगे, तो यानी हमारा चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। फ्रेंड्स आज के सेशन के लिए इतना ही। Have a good day.